Hello traders and welcome to the studio. Members, Jindal steel को आज के दिन हमने ट्रेड किया था एंड काफ़ी अच्छा और स्मूथ मोमेंटम हमें जिंदल स्टील के अंदर देखने को मिला। देखिए डे टाइम फ्रेम पर जब हम यहाँ पर जाएंगे, आज इस वीडियो के ऊपर काफ़ी अच्छा एक डीप एनालिसिस हम लोग करेंगे कि किस तरह से और कौन से स्ट्रेटजी का यूज़ हमने इसके अंदर किया। यहाँ पर देखिए एक फॉलिंग पैटर्न आपको दिख रहा होगा जैसे कि यह, और यहाँ पर जो थर्ड वाली कैंडल है जस्ट इसके हाई से देखिए प्राइस पिछले तीन और चार दिन से लगातार नीचे की तरफ गिर रहा है और मेरी जो वॉल्यूम्स हैं वो ड्रेन वॉल्यूम्स हैं, बिल्कुल कम वॉल्यूम्स आ रही हैं, कोई भी बड़ा मोमेंटम नहीं है। जो वॉल्यूम्स डाउन साइड की तरफ गिरी थी इन वॉल्यूम्स और प्राइस को ही देख करके हमने आज का अपना जो जो ट्रेड है वो एग्जीक्यूट किया था। जैसे कि देखिए हमारी एक दो और ये तीसरी ये वाली जो वॉल्यूम है और यहाँ का जो प्राइस है, यहाँ पर देखिए वॉल्यूम सबसे ज़्यादा कम हो गए। अब फाइव मिनट्स के टाइम फ्रेम जब पर जब आप आओगे तो देखेंगे आप कि इस लाइन से ही प्राइस हमारा रिजेक्ट हो रहा है प्रीवियस थ्री टू फोर डेज से। और यहाँ पर देखिए एग्जैक्ट अगर हम एक रेंज ड्रॉ करना चाहें तो एक देखिए एक रेंज हम ड्रॉ कर देते हैं यहाँ तक। प्राइस में देखिए एक बेसिक नेचर प्राइस का देखने की कोशिश हमेशा क्या करिए, कोई भी स्ट्रेटजी हो या कोई सिस्टम जब भी आपको कोई समझा रहा है, हम ही बता रहे हैं, उसके ऊपर एक बेसिक नेचर प्राइस का देखने की कोशिश क्या करिए, है ना। अब यहाँ पर देखिए जैसे कि प्राइस ने किया क्या है, एक काम करते हैं यहाँ पर एक लाइन ड्रॉ कर लेते हैं, जैसे हम्म, यहाँ वापस आते हैं, perfect, low high low high low, एक ये रेजिस्टेंस कल ब्रेकआउट हुआ बट हाई ब्रेक नहीं कर पाई थी मार्केट, कल भी ब्रेक नहीं किया तो और आज भी। और देखिए कल मार्केट नीचे की तरफ गिर गई, आज एक गैप अप ओपनिंग दिखाई, प्राइस हमारी एग्जैक्ट उसी कैंडल तक पहुंची डे टाइम फ्रेम की और वहीं से ये नीचे की तरफ गिर गई। अभी इसको और ड्राइंग में चल करके आगे समझते हैं एंड एक मूवमेंट देखें, क्योंकि जिंदल स्टील के अंदर हमने जितना भी हमारा लॉस था ना कल का सारा का सारा लॉस रिकवर कर लिया था। यहाँ पर अपनी ट्रेड बुक ओपन करते हैं, सो ट्रेड बुक के ऊपर लॉगिन करते हैं। कल हमने कहा था कि हम कोशिश करेंगे कि आज के दिन अगर मार्केट सही रही तो एक जितना भी हमारा लॉस है सारा का सारा रिकवर हो जाएगा। और आप देख सकते हो फोर्टीन थाउजेंड एट हंड्रेड रुपीज़ का लॉस है, और सॉरी <laughs> प्रॉफिट है। कल जो हमने लॉस किया था हमारा ट्वेल्व थाउजेंड के अराउंड का लॉस था, जो कि बाई मिस्टेक हमारा लॉस हुआ था। कल का वीडियो अगर नहीं देखा तो देख लीजिए जाकर के, काफ़ी कुछ आपको वहाँ पर एक्सपीरियंस करने को मिल जाएगा। सो फोर्टीन थाउजेंड एट हंड्रेड रुपीज़ का लॉस है। और ऑर्डर बुक अपनी ओपन कर लेते हैं। यहाँ पर देखिए जो क्वांटिटीज़ है हमारी टू थाउजेंड क्वांटिटीज़ हैं। टू थाउजेंड क्वांटिटीज़ के साथ ये ट्रेड हमने हमने अपना एग्जीक्यूट किया था। स्टॉप लॉस, एंट्री टारगेट वगैरह ये सब है। Four double three point five zero पर हमारी एंट्री थी, four three five zero five पर स्टॉप लॉस और four two six point one zero पर एग्जिट हो गया था। ओके परफेक्ट। सो ये हमारा आज का ट्रेड है। I hope कि आज जो जो भी पॉइंट्स हम आपको समझाएंगे एक एक करके आप उसको समझने की कोशिश करोगे और एक जो भी चीज़ें हम चार्ट्स को लेकर के या फिर पॉइंट्स को लेकर के बताएंगे उसको समझने की कोशिश कीजिएगा, because बहुत हेल्प ये आपकी कर देगा live मार्केट में ट्रेड एग्जीक्यूट करने में। ओके, सो एक डिसेंट सा एक हाई प्रॉफिट हमारा आज के दिन का। और सबसे बड़ी खुशी की बात यह है मेरे लिए कि कल का जितना भी हमने लॉस था वो सारा का सारा रिकवर कर लिया एक ही दिन में। सो thanks and start करते हैं अपना ये आज का वीडियो और ले चलते हैं आपको आज के अपने चार्ट्स के ऊपर। स्ट्रेटजी हमारी वही है, फॉलिंग रोज़ के according, falling rose trading strategy के अकॉर्डिंग हमने आज का स्टॉक ट्रेड किया था। इसके बारे में काफ़ी बार हम बता चुके हैं, आज फिर से हम वो वीडियो डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे। जिन्हें वो वीडियो देखना है वो ऑलरेडी देख चुके होंगे, जिन्हें नहीं देखना है शॉर्टकट के लिए आ रहे हैं। तो अब हमें मालूम है कि शुरुआत में जो प्रॉफिट वगैरह हम इसीलिए दिखा देते हैं कि देखिए जो यहाँ पर सिर्फ प्रॉफिट देखने आ रहा है कि कितना इसने लॉस किया, कितना प्रॉफिट किया, वो देख करके जो निकल जाते हैं निकल जाइए, आप स्किप कर दीजिए पूरा वीडियो। लेकिन जिसका, अ, एक सेंस होता है कि चलिए प्राइस को देखते हैं, प्रॉफिट्स को नहीं, प्राइस को देखते हैं किस तरह से रीड किया गया, कैसे उसको पढ़ा गया, कैसे समझा गया। तो जब ये आप सेंस लेकर के आते हो इसीलिए आपका ये आगे का वीडियो होता है, अदरवाइज आप वीडियो यहीं पर स्किप कर सकते हो, छोड़ करके जा सकते हो। ओके, सो अब हम देखते हैं फॉलिंग रोज के अकॉर्डिंग हमने किया क्या। फॉलिंग रोज के अंदर हम लोग करते कि ये तो मालूम है, एक छोटी सी चीज़ है, सभी को मालूम है। अब एक अगर कोई इंपॉर्टेंट कैंडल है मेरे पास, लाइक वन, टू और थ्री, वॉल्यूम्स आप जानते ही हो, वन, टू और थ्री, इस तरह की वॉल्यूम्स होती हैं। अब यहाँ पर हुआ क्या, जो इस कैंडल का हाई था ये हाई हमने मार्क कर लिया और प्रीवियस डेज में प्राइस हमारा लगातार नीचे की दिशा में यहाँ से गिरा। मतलब जो एक रेजिस्टेंस हम लोग मान करके चल रहे हैं, अब ज़रूरी तो नहीं है कि हमने रेजिस्टेंस मान लिया और प्राइस वहाँ से गिरे ही गिरे। हाँ, हमने रेजिस्टेंस मार्क किया है और प्राइस भी उस रेजिस्टेंस को रिस्पेक्ट करिए। मतलब जैसे ही प्राइस हमारा उस लेवल पर जा रहा है, इसके अंदर मूवमेंट आपको देखने को मिल रहा है। प्राइस ऊपर की तरफ जाता है और फिर से नीचे की तरफ गिर जा रहा है और यहाँ पर एक पिन बार बन जा रही है। और आज भी जो हमको ट्रेड करने का मौका मिला वो इसी लेवल से मिला, जहाँ से प्राइस लगातार मेरा पिछले तीन से चार दिन से लगातार गिर रहा था, इस लेवल से प्राइस ने हमको डाउन मूव दिखाया और यहीं से हमने अपना ये ट्रेड एग्जीक्यूट किया। ये तो बात होगी डे टाइम फ्रेम की, क्योंकि ये कैंडल मेरी इंपॉर्टेंट कैंडल थी, ठीक है। अब लोअर टाइम फ्रेम पर जब हम यहाँ पर आते हैं तो लोअर टाइम फ्रेम के अंदर देखने वाली चीज़ क्या है कि जैसे मॉर्निंग में कुछ हमारे स्विंग्स बने, ये मेरे स्विंग्स हैं और प्राइस ने इनका ब्रेकआउट कर दिया डाउन साइड की तरफ, ठीक है। अगेन प्राइस जब हमारा अप साइड की तरफ गया है तो इसी रेजिस्टेंस लेवल से नीचे की दिशा में गिर गया और फिर कल पूरे दिन हमारी मार्केट गिरती रही है। कल की मार्केट ने क्या किया था कि इस जगह से, ये कल जो स्विंग्स फॉर्म की थी इसने, ये जो स्विंग्स थे यहाँ से मार्केट नीचे की तरफ गिर गई थी, है ना। और आज भी जो मार्केट ने गैप अप ओपनिंग दी, समझ रहे हैं ना, एक गैप अप ओपनिंग दी, वो इस रेंज से ही दी। हाइस पर जाते हुए, सॉरी नाइन फिफ्टीन की कैंडल का ब्रेकआउट नहीं हुआ था। अब आज भी मार्केट ने एक गैप अप ओपनिंग दिखाई, because कल मार्केट हमारी यहाँ कहीं क्लोज हो गई थी, इसने हमारी रेंज के नीचे की तरफ ब्रेकआउट दिखा और नीचे की दिशा में इसने क्लोजिंग दिखा दी थी। अब जो बाइंग के ऑर्डर्स थे, जितने भी पेंडिंग ऑर्डर्स थे, यहाँ पर प्राइस ने गैप अप ओपनिंग दिखाई और कल के रेंज, ये देखिए ड्राइंग थोड़ा सा ऊपर नीचे है, बट प्राइस ने किया क्या था कि जो कल के हाइस थे, स्विंग हाइस थे, उसको प्राइस ने ब्रेक नहीं किया।
और आज भी जो गैप अप ओपनिंग दिखाई हमारे इस रेजिस्टेंस से ही इसने दिखाई, ठीक है। अब अगर प्राइस को अप साइड की तरफ निकलना है तो क्या करना चाहिए, क्योंकि कल मार्केट यहाँ से नीचे की दिशा में गिर गई थी, मतलब बाइंग के ऑर्डर्स जितने भी थे एग्जीक्यूट कर लेने के बाद में कल यहाँ पर सेलर्स जितने भी थे सारे के सारे बायर्स के स्टॉप लॉस गए और सेलिंग के ऑर्डर्स एग्जीक्यूट हुए और प्राइस हमारा नीचे की दिशा में गिरा। आज प्राइस ने गैप अप ओपनिंग दिखा दी, है ना, और प्राइस अप साइड की तरफ चला गया। मतलब अब हुआ क्या है, गैप अप के बाद में ऑर्डर्स एग्जीक्यूशन के बाद में प्राइस ने यहाँ पर कुछ एक रेंजेस अपनी डिफाइन की थी। समझ पा रहे हैं ना, ये ड्राइंग्स में हम इसीलिए समझा रहे हैं क्योंकि चार्ट्स तो थोड़ा बहुत कॉम्प्लिकेट होता है समझना, क्योंकि यहाँ पर हम जैसा चाहें वैसी कैंडल्स फॉर्म कर सकते हैं। कॉन्सेप्ट समझ में आ जाएगा, कॉन्सेप्ट समझने में आसानी हो जाएगी। कल के सपोर्ट्स आज के सपोर्ट्स सेम है ना, कल के हाइज आज के हाइज सेम है। अब अगर प्राइस को ऊपर निकलना तो ब्रेकआउट मार दे और ऊपर चला जाए, पर प्राइस तो ऊपर गया नहीं। इसने क्या किया है, 915 की रेंज को एज अ मदर कैंडल में कन्वर्ट कर दिया इसने, और प्राइस का ब्रेकआउट नीचे की दिशा में हो गया, प्राइस नीचे गिर गया। तो हमने क्या किया, यहाँ पर अपनी एंट्री ली और उस वक्त के जो स्विंग हाइज थे वहाँ पर हमने अपना स्टॉप लॉस लगा और ट्रेड एग्जीक्यूट कर दिया। समझ पा रहे हैं ना, ये हमने आपको day time frame and lower time frame दोनों टाइम फ्रेम्स के बारे में बताया। अब देखिए यहाँ पर जब हम लोग चलेंगे तो एंट्री स्टॉप लॉस ये तो चलिए जितनी मार्किंग से सब हम डिलीट कर देते हैं। अब चलते हैं हम लोग डे टाइम फ्रेम पर। डे टाइम फ्रेम पर हमने क्या कहा था आपसे, हमारी इंपॉर्टेंट कैंडल कौन सी है, ये वाली कैंडल है ना। अब वॉल्यूम्स आप देख रहे हैं किस तरह से यहाँ पर इन्होंने मोमेंटम दिखाया है वॉल्यूम्स का। ये बात हमेशा याद रखिएगा कि अपने सिस्टम को डे बाय डे आपको अपग्रेड करना पड़ेगा, हमें उसको सुधार में लाना पड़ेगा। आज हम जो सिस्टम यूज़ कर रहे हैं कल उसके अंदर चेंज होंगे, परसों उसके अंदर चेंज होंगे, उसके अगले दिन उसके अंदर चेंज होंगे, धीरे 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 करके चेंजेस बनते रहते हैं। अब ये मान के चलिए आज से डेढ़ दो साल पहले जो सिस्टम हम पढ़ाया करते थे, इवन एक साल पहले भी जिस तरह से हम ट्रेड एग्जीक्यूट करते थे या जो class में भी हम बताया करते थे, अब उसके अंदर आप देखोगे तो एक ड्रास्टिक चेंज मिलेगा। मतलब एक प्राइस एक्शन को लेकर के जो समझ होती है ना, वो आप ये नहीं कह सकते कि आज मेरी समझ पूरी हो चुकी है अब हमको कल और समझने की ज़रूरत नहीं है। आपको day by day day by day इसको हमेशा आगे की ओर ले जाना पड़ेगा, हमेशा इसे चेंज में लाना पड़ेगा, तभी आप सर्वाइव कर पाओगे, अदरवाइज नहीं कर पाओगे, है ना। तो चेंज जिस तरह से भी आप ट्रेड वगैरह एग्जीक्यूट करते हो, जो भी आपका सिस्टम है, अपने एंट्री के कंफर्मेशंस हैं। अब जैसे कल हमने कॉन्कॉर का ट्रेड एग्जीक्यूट किया था, कॉन्कॉर में कल क्या हुआ था, हमने बाइंग एग्जीक्यूट की थी। एक्सपेक्टेशन हमारी ये थी कि प्राइस में इस रेंज से, यही वाला अपना वो पॉइंट है जहाँ से हमने अपना ट्रेड ये एग्जीक्यूट किया था, कि यहाँ से प्राइस के अंदर एक बड़ा सा मूव हमें देखने को मिलेगा, बट प्राइस देखिए अप साइड की तरफ गए और बाद में वापस आकर किसने कल स्टॉप लॉस ले लिया। लेकिन आज क्या हुआ, कल हमने बाइंग किया था, मोमेंटम तो एक्सपेक्टेड था कि कल के दिन हमें मिल जाना चाहिए, बट नहीं मिला। यहाँ से प्राइस हमारा नीचे की दिशा में गिर गया। लेकिन आज क्या हुआ, प्राइस ने एक रेंज बनाई, यहाँ पर कुछ स्विंग्स डिफाइन किया और कल के कंफर्मेशंस के एरियाज पर आकर के ही देखिए इसने मोमेंटम दिखा दिया बड़ा सा।
पाँच परसेंट का मूव हमने क्या कहा था, कॉन्कोर के अंदर डे टाइम फ्रेम पर यहाँ पर एक फिफ्टीन परसेंट की कैंडल बनी है, फिफ्टीन परसेंट की कैंडल, और प्राइस ने अपना प्रीवियस स्विंग ब्रेक किया था। अब अगर ब्रेकआउट होता है ना तो इस लेवल से अप साइड की तरफ के आपको ब्रेकआउट देखने को मिल जाएंगे प्रीवियस स्विंग से। कल नहीं हुए, आज ब्रेकआउट हो गए, है ना। इस तरह से होता क्या है ना कि जो चीज़ें अभी हम, जो पॉइंट्स अभी हमने आपको बताया, आपको हमेशा चेंजेस करने पड़ेंगे अपने सिस्टम को लेकर के, आपको उसे अपग्रेड करते रहना चाहिए। ज़रूरी नहीं है कि डेढ़ साल पहले, दो साल पहले आप जिस तरह से काम कर रहे थे, या अभी हमने जैसे बताया कि class में भी जो पॉइंट्स हम बात समझाया बताया करते थे, अब तो उसके अंदर बहुत सारे चेंजेस हुए हैं। चेंजेस करने के पीछे का रीज़न क्या है, अब ये भी नहीं कि आप जानबूझ करके उसको चेंज ही करते चले जा रहे हो, सिस्टम्स को चेंज करो अपने। चेंज करने के पीछे का पर्पस क्या होना चाहिए कि जैसे हम पहले काम करते थे, अब हमें उससे ज़्यादा कॉन्फर्मेशंस मिले, अब उससे ज़्यादा कॉन्फिडेंस मिले। यही तो एक रीज़न होता है ना चेंज करने का। अब ऐसा नहीं कि आज हम अच्छी तरह से काम कर रहे हैं, आज ज़्यादा कॉन्फिडेंस से काम करो, कल हमारा कॉन्फिडेंस कम हो गया। चेंज तो ये भी हुआ है, लेकिन ये माइनस वे में है, इसको पॉजिटिव वे में हमें लेकर के जाना होगा। आई होप कि जिस पॉइंट तक हम आपको लेकर के जाना चाह रहे हैं आप समझ पा रहे होगे उस चीज़ को। तो वापस आते हैं हम लोग अपने जिंदल स्टील के ऊपर। अब यहाँ पर देखिए क्या हुआ है, डे टाइम फ्रेम पर यहाँ से प्राइस हमारा नीचे की दिशा में गिरा, दो तीन चार पाँच। आज भी हमको प्राइस इसी जगह पर मिल गया। अब फिर से देखिए वापस आएंगे फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर। अब हमने क्या कहा था कि कल मार्केट का जो हाई लगा है, आज मार्केट ने उसे ब्रेक नहीं किया, और आज के भी जो स्विंग्स हैं ना वही हैं जो कि कल के स्विंग्स थे। यहाँ देखिए मार्केट गिरी, लो हाई लो हाई, मतलब कि इस लेवल तक प्राइस आया और यहाँ से नीचे की तरफ गिर गया। कल क्या हुआ था, सॉरी आज क्या हुआ, एक गैप अप ओपनिंग, प्राइस ने कल की रेंज को ब्रेक नहीं किया और यहाँ से ही नीचे गिर गया। और इसी जगह से हमने अपने कंफर्मेशंस लिए एंड वॉल्यूम्स के साथ में जिस तरह से हम प्राइस को पकड़ते हैं हमने समझने की कोशिश की और यहीं से अपने ट्रेड एग्जीक्यूट कर दिया। समझ रहे हैं? तो इस तरह से ये पूरा ओवरऑल हमारा ट्रेडिंग का सेटअप था आज का। और जो टारगेट्स भी हमने लगाए थे ग्रुप में भी हमने जो निकलने के लिए बोल दिया था वो यहाँ कहीं बिल्कुल हमें याद है ग्यारह पैंतालीस पर हमने यहाँ से निकलने के लिए बोल दिया था। और उसी वक्त अगर हम भी निकल जाते तो ये जो फोर्टीन थाउजेंड एट हंड्रेड का प्रॉफिट है ना, ये करीब मेरा सोलह साढ़े सोलह हज़ार रुपये का प्रॉफिट हम यहाँ पर बुक करते। बट कोई बात नहीं, मालूम नहीं होता ना कि प्राइस यहाँ से नीचे ही गिर जाएगा या ऊपर चला जाएगा। बट यहाँ पर जब हमने देखा कि नहीं अब हमें निकल जाना चाहिए, तो इसी थोड़ा सा कम प्रॉफिट लेकर के हम यहाँ से बाहर निकल गए। तो ये अपना आज का ट्रेडिंग सेटअप था। आई होप कि जो भी पॉइंट्स अभी हमने समझाया ना, ये आपको समझ में आए होंगे और आपने इसको अंडरस्टैंड करने की कोशिश की होगी। टेलीग्राम ग्रुप मेरा डिस्क्रिप्शन में पड़ा हुआ, अगर आप चाहो तो उसको ज्वाइन कर सकते हो। मॉर्निंग में जैसे आज भी कई सारे स्टॉक्स हमने उसके अंदर दिए थे, ऐसे ही कोशिश करते हैं कि रोज़ के रोज़ वहाँ पर हम आपको nifty के लेवल्स, स्टॉक्स, उनके लेवल्स, उनका डायरेक्शन वगैरह जितना हो सके अपनी तरफ से हेल्प करें और आप लोगों को स्टॉक्स वगैरह हम शेयर किया करें। ओके, सो थैंक्स एंड अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो उसको ज़रूर से ज़रूर लाइक कीजिएगा। एंड अब हम लोग मिलेंगे अपने नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में। सो तब तक के लिए thanks, good bye and we will meet again.